हेलो एवरीवन, Aaj ke is video में हम बात करने वाले हैं ModernHistory का एक बेहद ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, क्रांतिकारी गतिविधियां। भारत से बाहर जो भी क्रांतिकारी गतिविधियां हुई थी उसके बारे में अक्सर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो crown book में कुछ छोटे से चैप्टर में इसको सिमटा गया, तो हम उसमें से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पे निकालें। बहुत ही छोटा सा चैप्टर है, पाँच से सात मिनट में आपका ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। तो वीडियो को एंड तक देख लीजिएगा, क्या पता यहाँ से एक क्वेश्चन देखने को मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है कि गदर पार्टी की स्थापना हुई थी। ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया कि गदर पार्टी की स्थापना कब हुई थी। ध्यान रखिएगा, राइट आंसर हुआ ऑप्शन बी 1913 ईस्वी। ठीक है, ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। गदर पार्टी के संस्थापक अध्यक्ष की बात करें तो सरदार सोहन सिंह थे, सो-, सोहन सिंह भकना इनको कहा जाता है। उपाध्यक्ष की बात करें तो हम कह सकते हैं जो कि, कि केसर सिंह, आ, था, थतगढ़ कह सकते हैं, केसर सिंह थतगढ़ थे। जबकि महामंत्री के रूप में अगर हम बात करें तो लाला हरदयाल थे। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान दीजिएगा। कभी-कभी ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि गदर का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो गदर का अर्थ होता है विद्रोह। ये ध्यान रखेंगे, गदर का अर्थ विद्रोह होता है। चलिए सेकंड क्वेश्चन ये कि गदर क्रांति छेड़ने का सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या था। ये भी क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है। तो देखिए गदर जो क्रांति था छेड़ने का कारण था, ऑप्शन हम यहाँ पे सी को टिक करेंगे, प्रथम महायुद्ध का शुरू होना, ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे, ध्यान रखेंगे। देखिए फ्रेंड्स थर्ड क्वेश्चन कह रहा है कि मैडम भिकाजी कामा से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड तीनों पॉइंट्स को पढ़िए और बताइए कि कौन सा यहाँ पे पॉइंट सही होगा। चलिए हम एक एक करके पढ़ते हैं। पहला पॉइंट कह रहा है कि मैडम कामा ने वर्ष 1907 में पेरिस में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय सोशलिस्ट सम्मेलन में राष्ट्रीय ध्वज फहराया था। ये पॉइंट्स गलत है। क्यों? क्योंकि पेरिस यहाँ पे नहीं होना चाहिए। आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि जर्मनी के स्टुटगार्ट नगर में जो कि 22 अगस्त 1907 को अंतर्राष्ट्रीय सोशलिस्ट जो सम्मेलन था इसमें राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया था। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और सेकंड पॉइंट की बात करें तो ये पॉइंट हमारा गलत हुआ था। सेकंड पॉइंट, मैडम कामा जो थी दादा भाई नौरोजी की निजी सचिव रही थी, ये सही है। और मैडम कामा जो थी कह सकते हैं माता पिता इनके पारसी थे। तो सेकंड और थर्ड बिल्कुल सही है, इस वजह से हम ऑप्शन बी को टिक करेंगे, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, चलिए ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका होगा 2 और 3। जर्मनी में उन्होंने 1907 में फहराया था। लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी का प्रारंभ किसने किया? ये क्वेश्चन तो इतना वीवीआई है कि मैं क्या बताऊं, हमेशा देखने को मिलता ही रहता है। इंडियन होम रूल सोसाइटी के संस्थापक के रूप में श्यामजी कृष्ण वर्मा को जाना जाता है, जो कि इन्होंने लंदन में इसकी स्थापना की थी। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन गदर पार्टी का पहला सभापति थे। ध्यान दीजिएगा, पहले सभापति की अगर हम बात करें तो लाला हरदयाल और सोहन सिंह भकना, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वन क्या कह रहा है कि वह कौन थे जिन्होंने इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की थी। अगर आपने इससे पहले के बाकी के पार्ट्स को नहीं देखा है तो ज़रूर देखिएगा, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा, वहाँ पे आपको सारा crown कराया जा रहा है अच्छे तरीके से, तो आप ज़रूर पढ़ें। देखिए इंडिपेंडेंट लीग की स्थापना किसने की थी?
तो राइट आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन सी, रास बिहारी बोस। पढ़ सकते हैं कि इंडिपेंडेंट लीग इसकी स्थापना भारतीय क्रांतिकारी नेता रास बिहारी बोस और साथ ही साथ जवाहरलाल नेहरू ने उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में किया था। तो दोनों नामों को याद रखना है। और इसका उद्देश्य क्या था? तो प्रवासी भारतीयों को भारत में ब्रिटिश राज्य हटाने के लिए प्रेरित करना था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला पॉइंट्स कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस युग्म को इंग्लैंड में अंग्रेज अधिकारियों की हत्या के आरोप में फांसी दी गई थी, फांसी की सजा दी गई थी? तो वो कौन-कौन लोग हैं? मदन लाल ढींगरा के साथ साथ उधम सिंह, यहाँ पे राइट आंसर हो गया ऑप्शन सी। अच्छे तरीके से याद रखेंगे। अगला प्रश्न, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान सक्रिय होने वाले गदर क्रांतिकारियों का आधार स्थल था। आधार स्थल हम कह सकते हैं कि ये सैन फ्रांसिस्को आपको पता है, तो ये पश्चिमी अमेरिका में पड़ता है। C will be correct answer. चलिए नेक्स्ट वन देखिए क्या है। अगला पॉइंट कह रहा है कि कामागाटा मारू। ठीक है, कामागाटा मारू क्या है, इसके संबंध में बताइए बताइए कि क्या है। तो कामागाटा मारू हम यहाँ पे कह सकते हैं कि कनाडा की यात्रा पर निकला एक जलपोत था। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। चलिए साथ ही साथ यहाँ पे पढ़िए, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान या फिर कहते हैं कि प्रथम महायुद्ध के दौरान कहाँ पर भारत की एक अंतरिम सरकार बनी जिसके प्रेसिडेंट कह सकते थे राजा महेंद्र प्रताप थे। तो ये करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा Afghanistan. Option A correct answer है अफगानिस्तान। नेक्स्ट पॉइंट देख लीजिए क्या है, निम्नलिखित में से कौन कामागाटा मारू घटना से संबंधित है? इनकी घटना से संबंधित थोड़ा सा ये जो फैक्ट है ना वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, अच्छे से पढ़ लीजिएगा, आपको जानकारी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो बाबा गुरदीप सिंह यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। एक्चुअली हुआ क्या था, ये घटना जो उन्नीस सौ चौदह की है, इसके अंतर्गत क्या था कि कनाडा सरकार ने भारतीयों के अपने यहाँ प्रवेश पर लगभग कह सकते हैं कि प्रतिबंध लगा दिया था और ऐसा कानून पारित किया था कि जिसमें क्या होता कि केवल वही लोग भारतीय यानी केवल वही भारतीय लोग कनाडा आ सकते थे जो सिर्फ और सिर्फ भारत से डायरेक्ट जो कि कनाडा आना चाहते थे, इधर उधर घूमते हुए आने के लिए मान्यता नहीं थी, ऐसा प्रतिबंध लगा दिया गया था। और यहाँ पे हम पढ़ भी सकते हैं कि किंतु नवंबर उन्नीस सौ तेरह में कनाडा के सुप्रीम कोर्ट ने ऐसे पैंतीस भारतीयों को कनाडा में प्रवेश की इजाज़त दे दी जो लगातार यात्रा करके आए, यात्रा करके नहीं आए थे। और इस फैसले से उत्साहित कह सकते हैं कि आ, सिंगापुर के ठेकेदार पर काम कर रहे एक भारतीय नागरिक जो कि गुरदीत सिंह थे, बाबा गुरदीत सिंह ने किराए पर जहाज़ लेकर दक्षिण व पूर्व एशिया में इधर उधर रह रहे भारतीय नागरिकों को लेकर के वैंकूवर जाने का फैसला लिया और तीन सौ छिहत्तर यात्रियों से लदा कामागाटा मारू जहाज़ जो है वैंकूवर की वैंकूवर की ओर चल पड़ा था। तो इनसे संबंधित यहाँ पे हम लोगों को देखा गुरदीत सिंह संबंधित है। ठीक है, तो थोड़ा सा नॉलेज के लिए इंपॉर्टेंट है, उतना एग्जाम्स में नहीं पूछा जाएगा कभी भी, तो ध्यान रखिएगा। चलिए अगला पॉइंट के लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना किसने की थी?
लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना किसने की थी? सही आंसर क्या? ऑप्शन ए श्यामजी कृष्ण वर्मा। ठीक है, श्यामजी कृष्ण वर्मा। कौन भारतीय क्रांति की माँ के रूप में जानी जाती है? भा-, भारतीय क्रांति के जननी के रूप में जानी जाती है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया, तो सही आंसर होगा भिकाजी रुस्तम कामा। ठीक है, madam Bhikaji Rustom Cama, option D will be correct answer. देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे ना, क्वेश्चंस थोड़े से भी अच्छे लगे, तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करके जाएं यार। फ्रेंड्स आप लोग बिल्कुल भी यार सपोर्ट नहीं करते हो, अच्छा नहीं लगता, सच बता रहा हूँ, <laughs> क्या बताऊँ, चलो छोड़िए। चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मैडम कामा ने 1907 में प्रथम तिरंगा ध्वज कहाँ फहराया था? तो जस्ट हम लोगों ने ऊपर में देखा हुआ था कि 1907 में इन्होंने तिरंगा जो फहराया था जर्मनी के स्टुटगार्ट में। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि गदर क्या था? गदर क्या था? तो हम यहाँ पे राइट आंसर किससे टिक करेंगे? तो कह सकते हैं कि भारतीयों का एक क्रांतिकारी संघ जिसका प्रधान कार्यालय सैन फ्रांसिस्को में था। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। वीडियो को एंड होने से पहले एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। मैंने एक इसके बारे में आपको ऑलरेडी बताया भी था कि जो लोग हमारे साथ ऑनलाइन टेस्ट सीरीज में व्हाट्सएप पे नहीं जुड़े हुए हैं तो उनको मैं रिकमेंड करूँगा कि आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। इसमें आपको क्या-क्या चीज़ें दी जाती हैं सबसे पहले आप वो समझ लीजिए। देखिए, रोज़ाना रात को साढ़े नौ बजे और दस बजे दो बैच अब तो स्टार्ट हो चुका है, जिसमें आपको 50 एम सी क्यू कराया जाता है। ठीक है, डेली आपको 50 एम सी क्यू होता है, जो कि ये आपका ऑनलाइन, ऑनलाइन टेस्ट होता है, जिस तरह के आप यहाँ पे देख रहे हैं गूगल फॉर्म के थ्रू लिंक यहाँ पे हम लोग सेंड करते हैं और कुछ समय दिया जाता है, जैसे कि दस बजकर दस बाईस तक आपको समय दिया जाता है और यहाँ पे आपको टेस्ट देना होता है। टेस्ट देने के बाद सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद कुछ समय के बाद ही आपको जो कि रैंक लिस्ट, रैंक लिस्ट जारी किया जाता है और साथ ही साथ उसका पीडीएफ भी दे दिया जाता है, ताकि आप बाद में रिवीजन कर सको। पूरा यहाँ पे प्रूफ आपको दिख रहा है। लेकिन सबसे पहले समझ लेते हैं कि और भी क्या-क्या चीज़ें। तो ये तो हो गया आपका 50 एम सी क्यू रोज़ाना चलता है, लेकिन संडे के दिन क्या होता है कि 100 एम सी क्यू का फुल मॉक टेस्ट होता है। साथ ही साथ हम आपको बता दें कि हर शनिवार को रिवाइज भी करा जाता है, पिछले 5 दिन में जो भी क्वेश्चंस कराए जाते हैं उनका एक अलग से टेस्ट लिया जाता है। ठीक है, तो इस बैच में ज्वाइन होने के लिए फ्रेंड्स आपको क्या करना होगा, 49 रुपीज़ पे करना होगा, जो कि सिर्फ और सिर्फ जून महीने के लिए। ठीक है, जून महीने के लिए पूरे इस महीने में आपको रखा जाएगा, यानी इस बैच में रखा जाएगा और पूरे एंड तक, पूरे एंड महीने तक आप टेस्ट लगा पाएंगे पूरे तीसों दिन। ठीक है, तो करना क्या है कि आपको इस नंबर पे 49 रुपये पे करके आपको स्क्रीनशॉट इसी नंबर पे सेंड कर देना है, व्हाट्सएप पे आपको ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा। ये बात क्लियर हो गई। चलिए अब थोड़ा सा इसको समझ लीजिए। देखिए, बिहार एसआई के लिए पूरे अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हमारे एप्लीकेशन पे एक अलग से टारगेट बैच चलाया जा रहा है बिहार एसआई को प्री को देखते हुए। ठीक है, इसमें क्या होता है इसके बारे में आपको अच्छे तरीके से बता चुका हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपने उस वीडियो को देखा होगा, अगर नहीं भी देखा है तो उसको थोड़ा सा समझ लीजिए, मैं आपको बताता हूँ। देखिए, हर दो दिन पे एक टेस्ट लिया जाता है, इसमें पूरा फुल मॉक टेस्ट होता है 100 क्वेश्चंस के साथ, बिल्कुल एग्जाम्स ओरिएंटेड क्वेश्चंस।
30 क्वेश्चंस करंट अफेयर्स का होता है। तो आप इसमें हमारे हर दो दिन पे एक सेट देते हैं, ठीक है। साथ ही साथ सेट में जो भी टॉपिक्स होते हैं उनका हैंड राइटिंग नोट्स मैं आपको प्रोवाइड कराता हूँ, ठीक है। उसके अगले एक दिन के बाद आपको इसी 100 क्वेश्चंस का वीडियो सॉल्यूशन प्राप्त किया जाता है, जो कि प्रोवाइड कराया जाता है पूरा, आ, अच्छे तरीके से फैक्ट के साथ। एक्स्ट्रा जो भी मटेरियल्स होती है इसमें इंक्लूड करके आपको एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ वीडियो सॉल्यूशन प्रोवाइड कराई जाती है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि हर दिन यानी कि डेली आपको रोज़ रात को 10 बजे पूरे 8 महीने के यानी कि पिछले 8 महीने के करंट अफेयर्स में से 20 इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का कलेक्शन दिया जाता है एक पीडीएफ। तो इन सभी चीज़ों के लिए अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो 149 के साथ पूरे जून महीने के लिए हमारे इस बैच में ज्वाइन हो सकते हैं। ज्वाइन होने का प्रोसेस क्या है मैं आपको वो भी बताता हूँ। हमारे एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है या तो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक आएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद जैसे आप ओपन करेंगे एप्लीकेशंस को तो आपको वहाँ पे स्टोर का सेक्शन दिखेगा। स्टोर के सेक्शन पे जाने के बाद आपको वहाँ पे हमारे इस बैच के बारे में ये लोग यही लोगो आपको दिख जाएगा। वहाँ पे आप आसानी से जाकर के क्लिक करके 149 पे करके हमारे उस बैच में ज्वाइन हो सकते हैं। तो यही है इसका पूरा प्रोसीजर, ठीक है। चलिए तो चलते चलते बात कर लेते हैं लास्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कौन था जिसने गदर पार्टी को स्थापित किया था। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स जो भी मैंने आपको पॉइंट्स बताया था ऊपर में, जो भी इंफॉर्मेशन दिया था उस पर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे, क्योंकि वो आपके तैयारी के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप सीरियसली होकर के एग्जाम्स की प्रिपरेशन में लगे हुए तो 2 से 2.5 महीने आपके पास बचा हुआ अच्छे तरीके से प्रिपरेशन कर लीजिए, क्योंकि दोबारा ये मौका नहीं मिलने वाला है। और आपको पता है कि एग्ज़ाम्स जो होने वाला है वो अगस्त या अक्टूबर में होगा ही होगा। अक्टूबर तो नहीं जाएगा, अगस्त या सितंबर में निपट जाएगा, मुझे यहाँ तक तो लगता है। तो अच्छे तरीके से प्रिपरेशन कर लीजिए। और ये लास्ट वैकेंसी भी है, शायद इसके बाद कोई वैकेंसी भी ना आए, तो ये आपके लिए आखिरी मौका है। चलिए फिलहाल बात करते हैं इस क्वेश्चन का राइट आंसर का। तो करेक्ट आंसर है हमारा ऑप्शन जो कि ए को टिक करेंगे, लाला हरदयाल, ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। तो उम्मीद है कि आपको ये छोटा सा वीडियो, बेहद ही छोटा सा कह सकते हैं, आपको पसंद आएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि यहाँ पे आपको इसी तरह के रोजाना एग्जाम्स ओरिएंटेड क्वेश्चंस के साथ बेस्ट क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं। तो जुड़े रहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.